नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। काफ़ी सारा मुझे फ़ोन आने लगा है कि राजू भैया मेरे पास दस लाख रुपया है, बताइए कहाँ लगा दूँ। तो मैं ऐसे लोगों से क्वेश्चन पूछता हूँ कि आपका एसआईपी कितने का चल रहा है, तो बोलते हैं दो हज़ार का कर रहा हूँ और पैसा अभी कितना हो गया, दस लाख रुपया। कोई दूसरा फ़ोन आता है, पाँच लाख रुपया मेरे पास है, बताइए कहाँ लगा दूँ, एसआईपी तो मैं चला रहा हूँ, एसआईपी मत बताइए मुझे, आप मुझे बताइए वन टाइम कहाँ लगा दूँ। तो मैं तो बोलता हूँ एसआईपी कितना कर रहे हैं, तो हज़ार रुपया का कर रहा हूँ, पाँच पाँच सौ का दो फंड चल रहा है पिछले दस साल से। तो भाई साहब आपके पास पाँच लाख और दस लाख रुपया इसलिए है क्योंकि आपने एसआईपी में ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं किया। यदि आपके एसआईपी का रिटर्न अठारह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट दिखा रहे हैं, काश ये पैसा वहीं होता, एसआईपी होता, तो उसमें भी पंद्रह बीस परसेंट का रिटर्न दिखता ही दिखता आपको। यदि कोई व्यक्ति बीस से तीस हजार का एसआईपी चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे जिंदगी में, तो उनके पास लमसम पैसा बचेगा ही नहीं। मेरे पास कभी भी लमसम पैसा नहीं बचा। होता है ना कि राजू की जिंदगी में पांच लाख रुपया कभी हो गया, मेरी जिंदगी में कभी नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि मेरा जितना कैपेसिटी होता था मैं उतना सबका एसआईपी कर लेता था, हर महीने पैसा जाता था। एक आदमी की जिंदगी में क्या होता है, बिजनेस कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो आपको पैसे तो हर महीने आते हैं ना। तो वो जो पैसे आ रहे हैं उसमें से खर्च करने के बाद जितने पैसे बचे आप सबका एसआईपी कीजिए। तो 20 से 30 हजार का एसआईपी करेंगे तो 5 लाख 10 लाख जो जमा होने का बात है वो कभी नहीं आएगा। अगर एक व्यक्ति ऐसे ही करते रहे कि 5 लाख बच गया, 10 लाख बच गया, Mutual Fund में जमा कर दिया, तो उस व्यक्ति के जिंदगी में मान लीजिए उनके पोर्टफोलियो पे 60 से 70 लाख रुपया बन भी जाए, लेकिन यदि कोई व्यक्ति कंटिन्यूअस अपना एसआईपी चलाते रहे तो उनके जिंदगी में 2 करोड़ रुपया मिनिमम हो ही जाएगा, जैसा कि मेरे जिंदगी में हो गया। एक सिंपल फार्मूला हमेशा जिंदगी में याद रखिए कि पंद्रह हजार रुपये पर मंथ किया, पंद्रह साल के लिए किया, पंद्रह परसेंट के रेट से एक करोड़ रुपया हो ही जाता है। आप कहेंगे कि आपका इनकम ज्यादा है, आपका सैलरी ज्यादा है, आप ऑफिसर हैं, तो तीस हजार रुपया पर मंथ करेंगे तो दो करोड़ रुपया हो जाएगा। इससे भी ज्यादा है तो पचहत्तर हजार रुपया पर मंथ करेंगे तो पांच करोड़ रुपया का टारगेट आप लेके चलिए। लोग ऐसे आते हैं हमारे पास, फोन करते हैं कि हमारा टारगेट पांच करोड़ रुपया का है, तो पांच करोड़ टारगेट है तो आपका तीन लाख चार लाख का सैलरी है, तो पचहत्तर हजार रुपया पर मंथ कीजिए तो पांच करोड़ रुपया का टारगेट पूरा हो जाएगा। चलिए इसका परमुटेशन कॉम्बिनेशन देखते हैं कि मान लीजिए कि दो करोड़ रुपया का टारगेट रखते हैं हम, तीस हजार रुपया पर मंथ किया, पंद्रह साल के लिए किया, पंद्रह परसेंट के रेट से दो करोड़ रुपया बन जाता है। पर आप कहेंगे कि नहीं मार्केट है गिर जाएगा, बारह परसेंट का रिटर्न मिला तो कितने दिन में होता, बारह परसेंट के रेट से एक करोड़ इक्यावन लाख रुपया बना पंद्रह साल में। तो हम इस साल को बढ़ा देते हैं तो देखते हैं कि दो साल और इंतजार करना पड़ेगा तो जाके दो करोड़ रुपया हो गया। आप कहेंगे कि और कम हो जाए तो दस परसेंट का रिटर्न मिले, तो अब देखते हैं एक करोड़ इकसठ लाख रुपया हो गया। तो इस साल को बढ़ाएंगे, उन्नीस साल करते हैं तो देखते हैं कि दो करोड़ रुपया हो गया। यानी कि आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है, आपका वो दो करोड़ पूरा होगा ही होगा, बस आपका थोड़ा सा टाइम बढ़ जाएगा। लेकिन ऐसा हो कि आपको यहाँ पे अठारह परसेंट का रिटर्न दिख जाए तो, जो मुझे दिख रहा है Mutual Fund में, जितने भी मिड कैप स्मॉल कैप में मैंने पैसा इन्वेस्ट किया है दस बारह साल पहले से, उसका रिटर्न आप सोच भी नहीं सकते कि कितना है। मोर देन वो 20 परसेंट का रिटर्न दिखा रहे हैं। मैं आपको यहाँ पे 18 परसेंट का कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। 19 साल तक आपका एसआईपी चलता रहे तीस हज़ार रुपये पर मंथ का, तो जमा होता है अड़सठ लाख रुपया और वैल्यू बनता है पांच करोड़ चौरासी लाख रुपया। आपने ये फिगर सोचा ही नहीं। कल एक फोन आया था मुझे, बोला हमने तो ये कभी सोचा ही नहीं इस तरह से कि हम जो पैसा कमा रहे हैं कि इस तरह से इतना ज़्यादा पैसा बन सकता है, हमने ऐसा मैथमेटिक्स किया ही नहीं कभी ज़िंदगी में। जबकि मैं इस तरह का कैलकुलेशन आज से पंद्रह साल पहले कर पाया था, सोच पाया था, उस सोच के वजह से आज मैं फाइनेंशियल फ्रीडम पा चुका हूं। जिंदगी में जितने भी लोग काम कर रहे हैं ना, सब अपनी जिंदगी में फाइनेंशियल फ्रीडम पा सकते हैं। फाइनेंशियल फ्रीडम मतलब आप काम नहीं करेंगे तो भी आपके जीवन यापन करने के लिए वो पैसे आते रहेंगे। एक बात सोच के देखिए कि कितने दिन काम करेंगे, 20 साल, 25 साल, 30 साल, 60 साल के एज तक, 70 साल के एज तक। अब हम काम नहीं कर पा रहे हैं, बेड पे आ गए हैं। अब जीवन यापन करने के लिए एक लाख रुपए पर मंथ चाहिए। सोच के सोचिए कि वो एक लाख रुपए पर मंथ कहाँ से आएंगे? क्या बच्चों से मांगेंगे? बच्चे भी तो वही प्लॉट फ्लैट लिए हैं, ईएमआई के चक्कर में वो भी फंसे हुए हैं, तो वो कहाँ से दे पाएंगे? उनके पास है ही नहीं तो कैसे देंगे? सारा ईएमआई खर्च कटने के बाद उनके पास इतना पैसा नहीं बचता कि वो अपना जीवन यापन कर पाए, तो आपको कहाँ से भेजेंगे? जब तक आप सोचेंगे नहीं तो उसका आप प्लान नहीं कर पाएंगे। उन्हीं व्यक्ति को दिक्कत आज हो रहा है बुढ़ापे में जिन्होंने ये सोचा नहीं था कि बुढ़ापे में पैसे कहां से आएंगे। जबकि सिंपल से सिंपल स्ट्रेटजी है कि मात्र पंद्रह हजार रुपये पर मंथ कर लिया ना पंद्रह साल के लिए, तो एक करोड़ रुपया बन जाता है। जब एक करोड़ रुपया बन जाएगा तो साठ से सत्तर हजार रुपया पेंशन ले सकते हैं, किसी से मांगने का जरूरत नहीं पड़ेगा उस समय। आपको इसी तरह Mutual Fund के बारे में और कुछ जानना है तो आप हमसे इस नंबर पर जुड़ के आप अपने ऑफिस में गूगल मीट पे जुड़ सकते हैं।